तो हम तैयार हो चुके थे और आप वक्त हो गया था रिंग सेरिमनी का और मैं और मेरी कजिन मिलके होने वाली दुलनिया को स्टेज तक लेके जाते हैं तो सबसे पहले कुछ रिचुवल्स होते हैं और उसके बाद टाइम हो जाता है रिंग एक्षेंज करने का और रिंग ले जाने का काम सौब आगे से मुझे दिया जाता है और इतना भारी काम करने के बाद मैं स्टेज से नीचे आ जाती हूँ इसके बाद फाइनली रिंग एक्षेंज होती है फिर सबी लोग अपना आशिरवाद देने के लिए स्टेज पर आते हैं और मैं भी अपने कुछ पोटोज और वीडियोज ले लेती हूँ और फिर हम सब एक साथ दिनर करते हैं तो खाना खाने के बाद कपड़े चेंज करके हम सब निकल जाते हैं घर के लिए अब मेरे सारे काम इतना इजीली हो जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता तो घर जाते वक्त हमारी गाड़ी का टायर हो गया पंक्चर तो आप दा को अबसर में बदलते हुए हमने रात के दो बजे भी कुलड़ वाली चाय और हम घर पहुचे रात के तीन बजे तो कलम निकलेंगे वापस कैरला के लिए तो मिलते हैं एक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई